Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Indian Society के current affairs के रिवीजन का ये हमारा 12वां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम अगस्त महीने के Indian Society के current affairs को रिवाइज करेंगे।
इस सेशन का first important article National Child Labour Project के बारे में है। 2020-21 में 58,000 बच्चों को रेस्क्यू किया गया है पूरे इंडिया से, जो चाइल्ड लेबर में इन्वॉल्व थे, उन्हें रिहेबिलिटेट किया गया है और मेन स्ट्रीम करने के लिए National Child Labour Project के अंडर रखा गया है। क्या है ये National Child Labour Project? ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। ध्यान दीजिएगा, इस स्कीम के तहत डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट सोसाइटीज का गठन किया जाता है। ये सोसाइटीज बनती हैं डिस्ट्रिक्ट में और इनको सुपरवाइज करने की या ओवरसी करने की जिम्मेदारी होती है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास या कलेक्टर के पास। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार आपसे इंटरव्यू में पूछा जाता है कि आपकी प्रायोरिटीज क्या होंगी जब आप एक जिले के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बनेंगे, तो आप कई सारे पॉइंट्स रखते हैं, लेकिन अगर पॉइंट्स के पीछे बैकअप हो तो बहुत स्ट्रांग हो जाता है। एक तो सिंपल सी बात हो सकती है कि सर मेरी ये प्रायोरिटी होगी कि मैं अपने जिले में चाइल्ड लेबर की समस्या को खत्म करूं। दूसरा तरीका यह हो सकता है कि सर मैंने देखा है मेरे जिले में चाइल्ड लेबर की समस्या है, जो एक इनिशिएटिव है सरकार का National Child Labour Project, उसके तहत जिलों में डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट सोसाइटीज बनती हैं और उनको ओवरसी करने की जिम्मेदारी डीएम के पास होती है। मतलब मेरे पास इनफ कैपेबिलिटी होगी इस समस्या के समाधान के लिए, तो ये मेरी प्रायोरिटी होगी। अब आपका जवाब ज्यादा स्ट्रांग होगा और उसके पीछे एक स्ट्रांग बैकअप होगा। इस स्कीम के तहत देखिए 9 से 14 वर्ष के बच्चों को विड्रॉ किया जाता है चाइल्ड लेबर से और एनसीएलपी के स्पेशल ट्रेनिंग सेंटर्स में भेज दिया जाता है, जहां उन्हें ब्रिज एजुकेशन दी जाती है, vocational training, mid day meal, stipend, health care provide करवाया जाता है और उसके बाद उन्हें मेन स्ट्रीम करके फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम में लाते हैं। अगर बच्चे की उम्र 5 से 8 साल है तो उसे फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम में लाने का प्रयास किया जाता है सर्व शिक्षा अभियान के तहत। पेंसिल नाम का एक पोर्टल भी बनाया गया है, फुल फॉर्म है platform for effective enforcement for no child labour. उद्देश्य यही है कि हम एनसीएलपी को अच्छे से इंप्लीमेंट कर पाएं। इस स्कीम के तहत जो फंड्स हैं वो जाते हैं डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट सोसाइटीज के पास, जिसके बाद वो फंड्स को एलोकेट करते हैं एनजीओज को और वॉलंटरी एजेंसीज को, Civil Society ऑर्गेनाइजेशंस को, जो स्पेशल ट्रेनिंग सेंटर्स रन कर रहे हैं और चाइल्ड लेबर की समस्या के निदान के लिए काम कर रहे हैं। हमारा next article Samagra Shiksha scheme 2.0 या 2.0 के बारे में है। Cabinet committee on economic affairs ने अभी Samagra Shiksha Scheme 2.0 यानी 2.0 को अप्रूव कर दिया है 2025-26 तक के लिए। देखिए, Samagra Shiksha स्कीम को 2018 में लॉन्च किया गया था। ये एक इंटीग्रेटेड स्कीम थी, मतलब इसके पहले तीन स्कीम्स ऑलरेडी चल रही थी, इनको क्लब कर दिया गया 2018 में। वो तीन स्कीम्स हुआ करती थी, सर्व शिक्षा अभियान यानी कि एसएसए, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान आरएमएसए और टीचर्स एजुकेशन टीई। इन तीनों को क्लब करके 2018 में लॉन्च किया गया Samagra Shiksha स्कीम।
अब ये उसका सेकेंड वर्जन है, इसीलिए इसे 2.0 नाम दे दिया गया। तो इंटीग्रेटेड स्कीम है जिसका उद्देश्य है इंक्लूसिव, इक्विटेबल और अफोर्डेबल एजुकेशन बच्चों को प्रोवाइड करवाना। ध्यान दीजिएगा कि ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, यानी कि राज्यों को भी अपना हिस्सा देना होगा। यहां पर देखिए जो समग्र शिक्षा अभियान 2.0 है, इसमें क्या इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इस स्कीम में बच्चों तक सीधे पहुंचने की बात है, जिसमें अगर हमें कोई भी इंसेंटिव स्टूडेंट्स को देना है, स्कॉलरशिप देनी है, तो हम डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर यानी कि डीबीटी का सहारा लेंगे। एक आईटी बेस्ड प्लेटफॉर्म इस्तेमाल किया जाएगा इसके लिए, जिसके जरिए मैंने जो भी एंटाइटलमेंट देना है वो सीधे उनके अकाउंट में दे देंगे। वो एंटाइटलमेंट टेक्स्ट बुक, यूनिफॉर्म या फिर ट्रांसपोर्ट अलाउंस के रूप में हो सकता है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में एक बात कही गई थी कि हम इंडियन लैंग्वेज को इनकरेज करेंगे, तो इस इंकरेजमेंट के लिए इस 2.0 स्कीम में एक लैंग्वेज टीचर के अपॉइंटमेंट की भी बात कही गई है। फर्दर उसकी क्या सैलरी होगी, ट्रेनिंग कॉस्ट क्या होगी, इन सभी का भी विस्तार से जिक्र किया गया है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। यहां पर देखिए निपुण भारत इनिशिएटिव भी इसका हिस्सा है। निपुण भारत में हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जो बच्चे हैं उनको कम से कम बेसिक जानकारी तो हो, वो सिंपल कैलकुलेशंस जानते हों, बेसिक उन्हें जो लेटर्स वगैरह हैं उनकी जानकारी हो, वो पढ़ना और लिखना जानते हों। तो फाउंडेशनल लिटरेसी और न्यूमरेसी के लिए ये निपुण भारत इनिशिएटिव चलाया गया है। इसमें 500 रुपए पर चाइल्ड का प्रोविजन किया गया है एनुअल बेसिस पर लर्निंग मटेरियल के लिए, कुछ बुक्स वगैरह के लिए। 150 रुपए हर टीचर को दिया जाएगा मैनुअल और रिसोर्सेज के लिए, और 10 से 20 लाख रुपए खर्च किए जाएंगे इस असेसमेंट के लिए कि क्या निपुण भारत अच्छे से काम कर भी रहा है अथवा नहीं। डिजिटल इनिशिएटिव्स को प्रमोट किया जा रहा है। इसी उद्देश्य से इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए लैब्स को स्टैब्लिश किया जाएगा। स्मार्ट क्लासरूम बनाए जाएंगे जिसमें डिजिटल बोर्ड्स का इस्तेमाल होगा, ऐसा प्रपोज्ड है, जो कि बहुत ही बढ़िया चीज होगी। वर्चुअल क्लासरूम्स बनाए जाएंगे और डीटीएच चैनल्स का भी इस्तेमाल किया जाएगा फॉर द एजुकेशनल पर्पस. यहाँ पर पच्चीस हजार रुपए इंसेंटिव का भी प्रावधान है। अगर किसी स्कूल के बच्चे खेलो इंडिया स्कूल गेम्स में पार्टिसिपेट करते हैं और 2 मेडल्स लेकर आ जाते हैं तो उस स्कूल को पच्चीस हजार रुपए का इनाम दिया जाएगा। मतलब स्कूल्स इंसेंटिवाइज हों अपने बच्चों को एजुकेशन में प्रमोट करने को लेकर। आर्टिकल Janani Suraksha Yojana के बारे में है। कल हम बात कर रहे थे उज्ज्वला स्कीम के बारे में। मैंने गलती से बता दिया था कि इसे 2018 में लॉन्च किया गया था, जो कि गलत था। इसे 2016 में लॉन्च किया गया था। बात करते हैं Janani Suraksha Yojana के बारे में। इस संबंध में कुछ डेटा फैक्ट न्यूज में आया है। ये कहा गया है कि Janani Suraksha Yojana ने एक बहुत ही सिग्निफिकेंट इंपैक्ट डाला है हमारी Society पर। जहां पहले इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी, अगर हम नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 3 का डेटा उठाकर देखें तो 38.7% हुआ करती थी, वो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्विस 4 के डेटा के अकॉर्डिंग 78.9% हो चुकी है, जिसमें Janani Suraksha Yojana ने एक की कंट्रीब्यूशन दिखाया है।
इस योजना को 2005 में नेशनल मैटरनिटी बेनिफिट स्कीम को मॉडिफाई करके लॉन्च किया गया था। जो नेशनल मैटरनिटी बेनिफिट स्कीम हुआ करती थी वो नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम का हिस्सा थी। तो Janani Suraksha Yojana एक सेफ मदरहुड इंटरवेंशन है नेशनल रूरल हेल्थ मिशन के तहत, एनएचएम के तहत। इंटरवेंशन किस प्रकार का है? कई सारी महिलाएं बच्चे को पैदा करते वक्त अपनी जान गंवा देती हैं। इससे बचने का अच्छा तरीका यह हो सकता है कि डिलीवरीज हॉस्पिटल्स में करवाई जाए, यानी कि इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी करवाई जाए। इसी चीज को इंश्योर करने की कोशिश करता है ये इंटरवेंशन Janani Suraksha Yojana. ये 100% सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, मतलब कि इसमें राज्यों को पैसा नहीं देना होगा, जो भी खर्च आएगा उसे सरकार उठाएगी। इसे इंप्लीमेंट किया जाता है department of health and family welfare के द्वारा सभी यूटीज और स्टेट्स में। स्पेशल फोकस होता है लो परफॉर्मिंग स्टेट्स के ऊपर, जहां पर इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज नहीं हुआ करती, उनको ज्यादा टारगेट किया जाता है। ऑब्जेक्टिव यही था कि मैटर्न, मैटरनल और इन्फेंट मोर्टेलिटी उसे रिड्यूस किया जाए, ताकि ना तो बच्चे की मौत हो और ना ही मां की मौत हो। कैश असिस्टेंस देने की बात की गई डिलीवरी के बाद और पोस्ट डिलीवरी केयर के लिए भी। टारगेट ग्रुप की अगर हम बात करें तो जो पुअर प्रेग्नेंट वुमेन हैं और जो स्पेशल डिस्पेंशन कई सारे स्टेट्स के लिए किया जाता है जहां पर इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी का स्तर अच्छा नहीं है। अगर आप लो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी वाले स्टेट्स की बात करना चाहें तो इसमें नाम लिया जा सकता है उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, आसाम, राजस्थान, उड़ीसा, जम्मू एंड कश्मीर। तो यहां पर थोड़ा ज्यादा फोकस किया जाता है। इसके अलावा जो भी स्टेट्स हैं वो हाई परफॉर्मिंग स्टेट्स हैं, वहां पर इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी अच्छी खासी होती है। स्कीम में परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव की बात की गई है उन वुमेन हेल्थ वॉलंटियर्स के लिए और आसास के लिए, मतलब एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट जो गांवों में महिलाओं की देखरेख किया करती हैं, टीका वगैरह लगाया करती हैं, उनको उन्होंने अगर ज़्यादा इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी करवाई है तो उनको इंसेंटिव दिया जाएगा। कैश असिस्टेंस इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी के लिए भी दिया जाता है, होम डिलीवरी के लिए भी दिया जाता है, चाहे लो परफॉर्मिंग स्टेट हो या फिर हाई परफॉर्मिंग स्टेट हो। बिलो पॉवर्टी लाइन एससी और एसटी जो वुमेन है उन्हें कैश असिस्टेंस मिलेगा। होम डिलीवरी में भी जो बीपीएल यानी कि below poverty line pregnant women है उन्हें पांच सौ रुपए का कैश असिस्टेंस दिया जाता है, बिना इस बात का ख्याल किए कि प्रेग्नेंट वुमेन की उम्र क्या है या उसने कितनी संख्या में बच्चों को पैदा किया है, ये असिस्टेंस उनको मिल जाता है। जो एलिजिबल मदर्स हैं Janani Suraksha Yojana का बेनिफिट लेने के लिए, उसमें एज और नंबर इस बात को संज्ञान में नहीं लिया जाता और जो भी बेनिफिट होता है वो सीधे उनके बैंक अकाउंट में जाता है। So that was all about Janani Suraksha Yojana. हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है quality of life for elderly index के बारे में।
मतलब जो बुजुर्ग लोग हैं उनके बारे में ये इंडेक्स है। बात करेंगे बिफोर दैट, इस इंडेक्स को रिलीज किया गया है economic advisory council to the prime minister के द्वारा, यानी कि EAC-PM के द्वारा। ये इन्होंने रिलीज किया है, बनाया इन्होंने नहीं है। इस इंडेक्स को तैयार किया गया है इंस्टीट्यूट फॉर कॉम्पिटिटिवनेस के द्वारा। हाँ, इसके लिए रिक्वेस्ट EAC-PM ने ही की थी। देखिए, इंडिया में जो एल्डरली पॉपुलेशन है, समटाइम्स उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ बहुत ज़्यादा खराब होती है, वो कई प्रकार के एब्यूज भी फेस करते हैं। ये इंडेक्स कुछ ऐसे मुद्दों पर प्रकाश डालता है जो अक्सर नज़रअंदाज कर दिए जाते हैं, जैसे कि एल्डरली लोग कौन-कौन सी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, उनका रीजनल पैटर्न क्या है और ओवरऑल एल्डरली पॉपुलेशन की सिचुएशन क्या है भारत में। इसके चार फ्रेमवर्क मतलब चार पिलर्स हैं। पहला है फाइनेंशियल वेलबींग, दूसरा है सोशल वेलबींग, तीसरा हेल्थ सिस्टम और चौथा इनकम सिक्योरिटी। आठ सब पिलर्स हैं: economic empowerment, educational attainment and employment, social status, physical security, basic health, psychological wellbeing, social security और इनेबलिंग Environment. क्या निकल के आया? 2001 में इंडिया में एल्डरली पॉपुलेशन 7.5% थी, ये 2026 में बढ़कर 12.5% हो जाएगी और 2050 तक भारत की लगभग 20% आबादी ओल्ड एज जो कैप है उसमें चली जाएगी। 19.5% का जो परसेंटेज है उसको क्रॉस कर जाएगी। राजस्थान टॉप स्कोरर रहा है, मतलब यहां पर 5 मिलियन से भी ज्यादा पॉपुलेशन एल्डरली है। मिजोरम नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को लीड करता है maximum number of elderly population को लेकर, चंडीगढ़ यूटीज में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल संवाद के बारे में है। संवाद प्रोग्राम का जो सेकंड फेज है उसे अभी हाल ही में इनॉग्रेट किया गया है ministry of women and child development के द्वारा। ये एक नेशनल इनिशिएटिव है जहां पर हम कोशिश करते हैं कि जो बच्चे हैं, जो वल्नरेबल हैं, हम उनके मेंटल और साइकोलॉजिकल हेल्थ को प्रोटेक्ट कर पाएं। संवाद का यहाँ पे फुल फॉर्म है support, advocacy and mental health intervention for children in vulnerable circumstances and disasters. तो ये तो इसका फुल फॉर्म हो गया। यहां पर जो बच्चे कई तरीके से प्रभावित हुए हैं, ऑर्फन हैं, चाइल्ड सर्वाइवर हैं ट्रैफिकिंग में, या फिर वो किसी कॉन्फ्लिक्ट से निकाले गए हैं, तो उन्हें हम कई तरीके के असिस्टेंस को देने की कोशिश करते हैं। National institute of mental health and neuro science NIMHANS इसे लीड करता है। Ministry of women and child development इसे फंड करती है। निमहंस एक एपेक्स सेंटर है मेंटल हेल्थ और न्यूरोसाइंस एजुकेशन के लिए। ये ऑटोनॉमस तरीके से काम करता है, लेकिन ministry of health and family welfare के अंडर में। ये जो प्रोग्राम है इसमें बच्चों को अच्छी तरीके से हैंडल करने के लिए कई तरीके के फंक्शनरीज को ट्रेन किया जाता है, जैसे कि child protection functionaries, tele counsellors, educators, law professionals और कई सारे लोगों को।
ताकि जो बच्चे डिस्ट्रेस में हैं हम उन्हें उससे बाहर निकाल सकें। इसका सेकेंड फेज जो है, इसमें प्लान ये है कि जितने एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहां पर पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के साथ कोऑर्डिनेट करके जो बच्चे हैं उनको डिस्ट्रेस से निकालने की कोशिश की जाएगी, अवेयरनेस कैंपेन चलाए जाएंगे और सर्विस डिलीवरी को और बेहतर किया जाएगा ग्रास रूट लेवल तक।
एक स्कीम जो न्यूज में थी विच इज जन शिक्षण संस्थान, जो कि पहले जन शिक्षण संस्थान के बजाय श्रमिक विद्यापीठ स्कीम कहलाती थी, उसका नाम बदला गया है। और ये स्कीम क्यों काम की है हमें ये जानना इंपॉर्टेंट है। ये काम की इसलिए क्योंकि इसका लक्ष्य है कि जो रूरल एरियाज में उनकी स्किल डेवलपमेंट की जा सके। तो अब जिसमें चेंजेस किए गए हैं उसमें हाई स्पीड इंटरनेट जोड़े गए हैं कुछ एरियाज में, जो केरला के डीप छोटे मोटे इलाके थे, ट्राइबल आदिवासी इलाके, वहां पे से नीलमबर जंगल में केरला में ये स्कीम के तहत हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्ट की गई। तो ये स्कीम किसके अंतर्गत है पहले ये जानिए। तो नॉर्मली पहले ये स्कीम मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर थी, अब इसको ट्रांसफर किया गया 2018 में मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप के अंतर्गत। तो याद रखिए पहले ये एमओई के अंतर्गत थी और अब ये स्किल डेवलपमेंट के अंतर्गत आ चुकी है। तो एक ट्रांसफर है स्कीम का जो यहाँ से यहाँ हुई है, तो इसके तहत वहां पे उन्होंने हाई स्पीड इंटरनेट पहुंचाई है। इसमें फोकस ग्रुप्स हैं, वुमेन, एसटी, एसटी माइनॉरिटीज, जो जनसंख्या है जिनको नॉर्मली एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज नहीं मिलती, उनको यहाँ पे वोकेशनल स्किल्स दिए जाए। और अभी ऑलमोस्ट 25 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में हम ये 233 जन शिक्षण संस्थान देखते हैं जो कि फंक्शनल है। तो इसका अगेन वुमेन एम्प्लॉयमेंट के लिए एक बड़ा इस्तेमाल इसका किया जा सकता है।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.